रायसेन बेगमगंज से हमारे संवाददाता Sharad Sharma की स्पेशल रिपोर्ट। संत श्री राम बाबा जी परमहंस के सानिध्य में सतचंडी महायज्ञ एवं संग सदाशिव प्राण प्रतिष्ठा एवं संगीतमय श्री राम कथा का आयोजन रामदास जी महाराज दशहरे मैदान में चल रही है। सतचंडी महायज्ञ रामदास आश्रम बेगमगंज में, रामदास आश्रम दशहरे मैदान में सतचंडी महायज्ञ एवं सांग सदाशिव प्राण प्रतिष्ठा एवं संगीतमय राम कथा चल रही है। कथावाचक पंडित श्याम शरण कौशिक महाराज जी के मुखारबिंद से 9 अप्रैल से 17 अप्रैल तक कथा का वाचन किया जा रहा है। 18 अप्रैल को कन्या भोज और भंडारा रहेगा। सतचंडी महायज्ञ में उपाचार्य पंडित विकास कौशिक महाराज हैं। यज्ञाचार्य पंडित स्वदेश शास्त्री शास्त्री जी हैं। सोमवार को श्री राम कथा में राम जन्म उत्सव के बारे में पंडित श्याम शरण कौशिक महाराज के द्वारा बताया गया है कि दशरथ पुत्र कौशल्या नंदन प्रभु श्री राम का जन्म सरयू नदी के किनारे बसी अयोध्यापुरी में हुआ था। लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न उनके भाई और लव एवं कुश उनके पुत्र थे। श्री राम जन्म होते ही शीतल मंद सुगंधित पवन बह रही थी। देवता हर्षित हो रहे थे और संतों के मन में आनंद हो रहा था। वन फूले हुए थे, पर्वतों के समूह मणियों से जगमगा रहे थे और नारी और सारी नदियां अमृत के समान बह रही थी। जब ब्रह्मा जी ने भगवान के प्रकट होने का समाचार सुना तो उनके सारे देवता विमान सजा सजा कर अयोध्या पहुंच गए। निर्मल आकाश देवताओं से भर गया। गंधर्वों के दल गुणों के गान करने लगे और सुंदर अंजलियों में सजा सजा कर पुष्प वर्षा करने लगे। उन्होंने कहा, बच्चे की रोने की बहुत ही प्यारी ध्वनि सुनकर सब रानियां उतावली होकर दौड़ी चली आईं। दासियां हर्षित होकर जहां तहां दौड़ लगा रही थीं। सारे पुरवासी आनंद में मग्न हो गए और राजा दशरथ जी ने सोचा, जिसका नाम सुनते ही कल्याण होता है वह प्रभु मेरे घर आए हैं। यह सोचकर राजा दशरथ का मन परम आनंद से पूर्ण हो गया।
उन्होंने बाजे वालों को बुलाकर कहा कि बाजा बजाओ और इस तरह संपूर्ण नगर में उत्सव की शुरुआत हो गई। ध्वजा, फताका और तोरण से नगर छा गया। जिस प्रकार वह सजाया गया उसका तो वर्णन ही नहीं हो सकता। फिर भी राजा ने नंदी मुख श्राद्ध करके सभी जात कर्म संस्कार आदि किए और ब्राह्मणों को सोना, गौ, वस्त्र और मणियों के दान किए गए। राजा ने सबको भरपूर दान दिया। जिसने पाया उसने भी अपने पास रखा नहीं, लुटा दिया। नगर के सभी गलियों के बीच बीच में कस्तूरी और चंदन केसर के कीच मच गई। घर घर मंगल।